नमस्कार बच्चों मैं संगीत भाले राम मेडम कक्षा साथवी बिये और सीके बच्चों को गणित पढ़ाती हूं देखो बच्चों पिछले वीडियो में हम लोगोंने प्रश्ण संग्रा 41 हल कर रहे हैं और प्रश्ण संग्रा 41 में प्रश्ण पहला दूसरा तीसरा ये गणित जो है वो आपको हल करके दिखाए हैं अभी इस वीडियो में हम लोग प्रश्ण पाच्वा जो है तो उसका तालिका दी है और इस तालिका में रिक्त जगा भरने के लिए कहा है लेकिन ये रिक्त जगा जो है वो हम लोगों को गनित हल करके ही भरनी है इसलिए ये गनित किस तरह से हल करना है यह हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं तो देखो इसमें प्रश्ण पहला पाचवा दिया है, नीचे दी गई तालिका में रिक्त जगवरों, उसमें पहला आंक दिया है, तो पहला प्रश्ण दिया है मूलधन, तो देखो इसमें मूलधन दिया है 4200 रुपए, ब्याज का दर दिया है, प्रतिशत प्रतिवर्ष, 7 प्रतिशत समय दिया है तीन वर्ष और ब्याज और मिश्रधन हमें ग्याध करना है तो इस तरह से यह जौ जानकरी दी है उसका उपयोग कर के मल्दहन है तो Сुत्र का उपयोग सद्रप्यों करेंगे साधर्म व्याज बराबर म गुर्णा द स बटे सो यानि मुलधन गुर्णा समय बटे सो देखो मुलधन है 4000 रुपए घुना समय दिया है तीन वर्ष बटे सो देखो पर 4200 गुणा 3,7 बटे 100, यहां के 2 शुन्य कैंसल, यहां के 2 शुन्य कैंसल, तो उत्तर आ गया, 42 गुणा 3,7, देखो, 7,21, तो 42 गुणा 21, तो यहां पर हम लोग ने कुणा की क्रिया किये है, देखो, 42 से कम 42, दहाई का शुन्य, 2 गुणा 4, 2 चोक 8, तो देखो, 2 में 0 जो है वो हागया हमारा साधरन ब्याज अभी साधरन ब्याज मालूम हो गया मुल्धन हमें मालूम है इसका आधर पर हम लोग मिश्रधन ग्यात कर सकते हैं तो देखो मिश्रधन का सुत्र है मिश्रधन बराबर मुल्धन जोड ब्याज तो देखो मुल्धन दिया है 4200 रुपए ज जोड ब्याज दिया है 882 रुपए तो देखो दोनों का जोड करूँ शुन्य में दो जोडा तो दो शुन्य में आठ जोडा तो आठ उसके बाद आठ और दो दस हासिल एक चार और एक पाच उत्तर आ गया पाच अजार 82 रुपए तो यह हो गया उसका मिश्रधन तो इस तरह से यह पहला गणित जो है वो मैंने आपको हल करके दिखाया है उसके बाद दूसरा गणित देखों दूसरा गणित है उसमें मुल्धन नहीं दिया है ब्याज का दर दिया है 6 प्रतिशत समय दिया है चार वर्ष ब्याज 1200 रुपए और मिश्रधन घ्याद करने का है यानि यहाँ पर मुल्धन मिश्रधन घ्याद करने का है वही प्रकार की पोड़न आपको उपियोग में लानी है तो देखों अभी यहाँ पर मुल्धन मालूम नहीं है ब्याज कलर दिया है 6 प्रतिशत समय दिया है चार वर्ष ब्यास दिया है 1200 रुपए मिश्रधन ग्यात करना है फिर से हम लोग सुत्रका उप्योग करेंगे साधर्म ब्यास बराबर म गुना द गुना क बटे 100 तो फिर यहाँ पर म ग्यात करना इसलिए म गो वैसा ही रखा है गुना ब्यास का धर 6 प्रतिशत गुना समय 4 वर्ष बटे 100 तो देखो यहाँ पर साधर्म ब्यास दिया है 1200 रुपए तो हमें म का मान ग्यात करना है तो यहाँ पर 6 और 4 क्या वशक्ता नहीं इसलिए इनका गुनन व्यास्त से गुना करना है तो इसलिए म बराबर देखो यहाँ पर इसको कोई हर नहीं है तो वो एक मानेंगे तो इसक 1,200 गुणा कर व्यासत होगा North उसके बाद 6 एकम 6, 6 दूना 12 और ये 2 शुन्य रग देया यानि 200 गुना 25 तो देखो 25 दूना 20 और ये 2 शुन्य रग देया तो उत्तर आ गया 5000 तो म का मान आ गया 5000 म यानि मुलधन आ गया 5000 अभी हमें मिश्रधन ग्याद करना है तो मिश्रधन बराबर मुलधन जोड ब्याज तो इसलिए मुलधन था 5000 जो अभी आ गया है और उसका ब्याज था 1200 रूपे तो फिर उत्तर आ गया 0-0-0-0-0-0-0-0-2-5-1-6 उत्तर आ गया 6200 रूपे तो ये हो गया मिश्रधन तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर ये 2 गनिज्जों है वो मैंने आपको इस वीडिय में फिर से आप लोगों को ये समझाने वाली हूं तो ये गनिज्जों है वो सिर्फ आप लोगों को रित्तस्तान नहीं भरने है बलकि ये जो मैंने आपको वीडियो दिखाया है इस वीडियो के द्वारा ही आप लोगों को इस तरह से गनित हल करने का प्रयास करना है देख